Hello, good evening all. So welcome to the channel Learn with Prateek and as the name suggests, I am Prateek. आज हम कर रहे हैं चैप्टर demand. काफी इंपॉर्टेंट चैप्टर है बट बहुत ही इजी चैप्टर है। तो चलिए इसको स्टार्ट करते हैं demand को। देखिए बेसिकली सबसे पहले demand क्या होता है हमें वो समझना पड़ेगा, राइट। ये जो चैप्टर है demand काफी बड़ा चैप्टर था, तो हम इसे दो वीडियोस में कवर करेंगे, एक वीडियो ये और एक नेक्स्ट आएगी। सो ध्यान से देखिएगा, राइट। लिंक मैं डाल दूंगा डिस्क्रिप्शन में दोनों वीडियोस का। अब सबसे पहले समझते हैं demand क्या है। मैं मार्केट गया, मैंने कहा मुझे एक शर्ट दे दो, तो क्या ये demand हो गई? हो सकता है। As a in terms of layman, अगर आप किसी आम इंसान कॉमन मैन से पूछोगे कि क्या सर इसने demand करी है, बिल्कुल करी है सर। बट जब हम बात करते हैं economics की पर्पज से, इकोनॉमिक की लैंग्वेज में, तो क्या ये demand है? नहीं सर, ये demand नहीं है। उस केस में दो फैक्टर्स कंसीडर करने होते हैं। Desire to buy and purchasing power, ये दो फैक्टर्स कंसीडर करेंगे कि मार्केट में क्या demand हुई है या नहीं हुई। Let's say मैंने कहा मुझे शर्ट खरीदनी है, मेरी डिजायर है, इच्छा है मेरी शर्ट खरीदने की, बट मेरी परचेजिंग पावर ही नहीं है सर, पैसे ही नहीं है मेरे पास, तो क्या ये demand में आ जाएगा? नहीं। Demand के लिए दोनों चीजें बहुत ज्यादा जरूरी हैं कि मेरे पास मेरी इच्छा भी हो और मेरे पास पैसा भी हो। एक थर्ड पॉइंट और आता है, that is willingness to spend. ये भी हम कर सकते हैं इसमें। विलिंगनेस टू स्पेंड का मतलब होता है कि पैसा तो है किसी के पास पर खर्चने की हिम्मत ही नहीं है सर, कंजूस है बहुत ज्यादा, पैसा बचा के रखता है। होता है ना कहीं कि यार पैसा तो बहुत है, ग्रुप में भी होता होगा आपके, नॉर्मल भी आपने देखा होगा कई लोग बहुत पैसा होगा पर खर्चते नहीं है सर, तो वे लोग demand नहीं कर रहे। अगर demand की बात होगी तो ये तीन फैक्टर्स आएंगे। ये थर्ड फैक्टर इसमें नहीं था सर, आप लिख लीजिएगा। सबसे पहला डिजायर, इच्छा होनी चाहिए किसी ना किसी प्रोडक्ट की। दूसरा परचेजिंग पावर, पैसा होना चाहिए आपके पास। And third third one is willingness to spend, उसको खर्च करने की हिम्मत, दिल भी होना चाहिए सर आपके पास उसको खर्च करने के लिए। आगे बात करते हैं सर हम इनके कॉम्बिनेशन को क्या बोलते हैं, demand. अगर इनमें से एक भी चीज नहीं है तो हम नहीं कहेंगे कि मार्केट में demand हुई है। क्लियर है?
सर आगे चलते हैं, एक पॉइंट आता है सर demand शेड्यूल। अब ये demand शेड्यूल क्या है? देखिए जब मार्केट में अब हर चीज को समझने के लिए डाटा की जरूरत होती है, होती है कि नहीं होती? चाहे हम किसी की भी बात करें, डाटा हर जगह बहुत नेसेसरी है, राइट। <clears throat> चाहे वो एक छोटे से छोटा शॉपकीपर हो या बड़े से बड़ा बिजनेसमैन, उसे डाटा मेंटेन करना पड़ता है कि मेरा क्या माल बिक रहा है, कितना माल बिक रहा है, कौन सी कंपनी का अच्छे से ज्यादा सेल हो रहा है, ताकि इससे क्या होगा, इससे वो उस कंपनी पे ज्यादा फोकस कर पाएगा, लोगों की demand के अकॉर्डिंग, लोगों की पसंद के अकॉर्डिंग वो अपना गुड्स करे, यानी उसको अल्टीमेटली अपने बिजनेस में आगे बढ़ाने के लिए डाटा जरूर चाहिएगा, डाटा को एनालाइज करना पड़ेगा, राइट। तो यही बात तो होती है सर, जब demand शेड्यूल क्या है, जब हम किसी demand को, किसी प्रोडक्ट की demand को इस तरह टेबल की फॉर्म में शो करते हैं, दैट इज demand शेड्यूल। अब आती है बात सर demand कर्व की। demand कर्व क्या है? ये बैकग्राउंड में आपको दिख रहा है demand कर्व। जब हम demand को इस तरह किसी ग्राफ की फॉर्म में, लेट से कि किसी प्रोडक्ट की मार्केट में कितनी demand है, मैंने उसको टेबल में फॉर्म में शो किया, दैट इज demand शेड्यूल। जब मैं उसी टेबल को ग्राफिक प्रेजेंटेशन यानी डायग्राम की फॉर्म में, इस ग्राफ की फॉर्म में शो करूंगा, that is demand curve graphic presentation. अब ये बेसिकली दो टाइप का होता है, अगर हम बात करें तो market and individual. Market and individual का मतलब क्या है? देखिए इंडिविजुअल और मार्केट का मतलब है कि जब मान लेते हैं मैंने, अ, एक शॉप ओपन करी, ठीक है, मेरा फर्स्ट कस्टमर आया, मैंने खाली उसकी demand को नोट किया, शेड्यूल करा, ग्राफ की फॉर्म में प्रेजेंट किया, तो इंडिविजुअल। अब मान लेते हैं शॉप को बहुत टाइम हो गया, ढेर सारे कस्टमर्स आते हैं, मैं हर एक का तो अलग-अलग नहीं बनाऊंगा ना, मैं जनरल डाटा बनाना शुरू करूंगा, and that is market demand. तो एक इंडिविजुअल की स्टडी करेंगे तो इंडिविजुअल, और मार्केट की स्टडी करेंगे तो मार्केट demand. आई होप ये क्लियर होगा पॉइंट। चलिए आगे बढ़ते हैं। अब हम बात करते हैं सर demand फंक्शन या determinants ऑफ demand की। determinants ऑफ demand ये आपने बहुत पढ़ा होगा, देखा होगा स्कूल में, कॉलेज में, जिन लोगों के पास economics subject है या जो economics में आगे स्टडी कर रहे हैं उन्होंने जरूर देखा होगा ये चीज, demand चैप्टर जिसके भी आया। अब ये क्या होते हैं, कुछ ऐसे फैक्टर्स, कुछ ऐसे फैक्टर्स जो किसी प्रोडक्ट की demand को अफेक्ट करते हैं, किसी प्रोडक्ट की demand को अफेक्ट करते हैं, दैट इज determinants ऑफ demand. यानी ऐसे फैक्टर्स जिन्होंने किसी प्रोडक्ट की demand को अफेक्ट किया होगा, दैट इज डिटर्मिनेंट या demand फंक्शन।
फॉर एग्जाम्पल के लिए जैसे इसमें दिया ऑन प्राइस, क्या प्राइस अफेक्ट करते हैं demand को? बिल्कुल करते हैं। हर कोई चाहता है आईफोन 13 प्रो मैक्स ले, राइट? 13 प्रो मैक्स ही होगा आई थिंक, मैं मुझे नहीं पता, मेरे पास नहीं है। नया फोन 14 आने वाला है आई थिंक, 14 ले। बट क्या हर कोई ले सकता है? नहीं ले सकता sir. Reason price of the commodity. तो प्राइस ने अफेक्ट किया। इनकम ऑफ द कंज्यूमर, एक कंज्यूमर की इनकम क्या अफेक्ट करती है क्या? बिल्कुल करती है। इनकम ज्यादा होगी वो ज्यादा गुड्स ले पाएगा, ज्यादा demand करेगा, कम होगी वो कम कर पाएगा। टेस्ट एंड प्रेफरेंस बिल्कुल करती है सर। अगर कोई गुड हमारे पसंद का है, टेस्ट के अकॉर्डिंग है, तो हम उसको लेते हैं। अगर वो हमारे टेस्ट के अकॉर्डिंग नहीं है, भले ही वो फ्री में भी मिल रहा होगा, तो हम उसको नहीं लेंगे सर, और ये फैक्ट है। फॉर एग्जाम्पल लेट से इस पॉइंट को प्रूव करने के लिए, अगर किसी को वो जो, लेट से वो कटी हुई जीन्स, फटी हुई जीन्स नहीं आती, टोन जीन्स बोलते हैं आई थिंक उन्हें, आई एम नॉट श्योर, तो कईयों को वो पसंद नहीं होती, वो पहनते ही नहीं है उस टाइप की जीन्स। तो अगर आप उन लोगों को वो फ्री में भी दे दोगे वो जीन्स, उनके टेस्ट के अकॉर्डिंग ही नहीं है, वो नहीं पहनेंगे सर। अगला आता है sir expect, uh, population size. Population यहां पे सर क्या हुआ है, थोड़ा करेक्शन कर लेना, ये दो पॉइंट्स हैं अलग अलग, एक्सपेक्टेशंस अलग है और पॉपुलेशन साइज अलग है। ये दो पॉइंट्स हैं, एक्सपेक्टेशन अलग है, पॉपुलेशन साइज अलग है, दोनों को अलग अलग समझते हैं, राइट। एक्सपेक्टेशंस की पहले हम बात करते हैं क्या होता है। लेट से मैं मार्केट में गया, आ, कोई गुड्स खरीदने, मोबाइल खरीदने गया, मैंने देखा मोबाइल देखा, मुझे पसंद आ गया। अगर मुझे लग रहा है कि फ्यूचर में इस मोबाइल के प्राइसेस कम हो सकते हैं या फ्यूचर में किसी रीजन से इन मोबाइल की demand कम हो जाएगी या मार्केट में प्राइस कम आ जाएंगे, मैं आज उसे नहीं खरीदूंगा। यानी फ्यूचर की एक्सपेक्टेशन से, नॉट इन पर्टिकुलर के वे ऑफ प्राइस के प्राइस की वजह से ही, मैं प्राइस खाली प्राइस की बात नहीं कर रहा हूं कि फ्यूचर में प्राइस कम, फ्यूचर की किसी भी एक्सपेक्टेशंस की वजह से अगर आज demand अफेक्ट हो रही है, ये वो एक्सपेक्टेशंस की बात कर रहे हैं। उसके बाद आता है पॉपुलेशन साइज। पॉपुलेशन साइज बहुत ज्यादा अफेक्ट करता है। कैसे करता है? लेट्स से मैंने अगर, अ, मैंने ओपन की, एक शॉप ओपन करी, राइट, किसी भी प्रोडक्ट की एक्स वाई जेड, और आसपास पॉपुलेशन है ही नहीं सर, पॉपुलेशन ही बहुत कम है, लेट्स से कि थाउजेंड्स पीपल है जस्ट, और एक जगह मैंने ओपन करी, वहां पीपल पॉपुलेशन बहुत अच्छी है, वहां पे 10 लाख के अराउंड पॉपुलेशन है, तो क्या चांस है कहां मैं ज्यादा सेल कर पाऊंगा? ऑब्वियस सी बात है 10 लाख वाले में, क्योंकि वहां पॉपुलेशन साइज बड़ा है।
Price of related goods. Price of related goods का मतलब होता है, देखिए प्राइस ऑफ रिलेटेड गुड्स में बेसिकली दो पॉइंट्स आ गए, substitute goods and complementary goods. Substitute goods और कॉम्प्लीमेंट्री गुड्स क्या होते हैं? सब्स्टिट्यूट गुड्स ऐसे गुड्स होते हैं जिनमें एक गुड्स की जगह मैं दूसरा यूज कर सकता हूं। For example tea and coffee, बड़ा कॉमन एग्जांपल है, आपने बहुत सुना होगा, टी एंड कॉफी। मार्केट में टी के प्राइस बढ़ गए तो मैं कॉफी पीना शुरू कर दूंगा, कॉफी की demand बढ़ जाएगी, है कि नहीं है? हालांकि मैं एक टी पर्सन हूं, मैं चाय नहीं छोड़ूंगा, मैं चाय ही पीऊंगा, वो एक अलग मैटर है, अलग फैक्टर्स हैं, वो अलग पॉइंट्स आते हैं वो भी। बट अभी के लिए अगर टी के प्राइसेस बढ़ गए तो मैं कॉफी पीना शुरू कर दूंगा, सस्ती पड़ रही है सर वो कॉफी। यानी एक चीज बढ़ी, इंक्रीज हुई तो दूसरे की demand इंक्रीज होगी, एक के प्राइस इंक्रीज तो दूसरे की demand इंक्रीज। इसका मतलब सब्स्टिट्यूट गुड्स में कैसा रिलेशन होता है सर? पॉजिटिव रिलेशन होता है। कैसा रिलेशन होता है? पॉजिटिव। अब बात आती है कॉम्प्लीमेंट्री गुड्स की। कॉम्प्लीमेंट्री गुड्स ऐसे गुड्स होते हैं कि अगर मैं एक गुड की demand करूंगा तो मुझे उस demand को फुलफिल करने के लिए एक गुड और चाहिएगा। दोबारा, अगर मैंने गुड एक्स की demand करी तो एक्स की demand को फुलफिल करने के लिए मुझे गुड वाई भी चाहिएगा, राइट। ये बात समझने की है। एग्जाम्पल कार एंड पेट्रोल, बड़ा बेसिक सा एग्जाम्पल है कि मार्केट में मैं कार खरीद रहा हूं तो पेट्रोल ऑटोमेटिकली मुझे चाहिएगा चाहिएगा, है ना। अब हुआ क्या, मार्केट में कार के प्राइसेस बहुत ज्यादा बढ़ गए तो पेट्रोल की demand कम हो जाएगी। सर कार के पेट्राई, पेट्रो, कार के प्राइसेस बढ़े तो पेट्रोल की demand कैसे कम हुई? लोग कार कम चलाना शुरू कर देंगे सर, पब्लिक ट्रांसपोर्ट यूज करेंगे, टू व्हीलर यूज करेंगे जिसमें कम पेट्रोल, कम से कम पेट्रोल लगेगा, तो पेट्रोल की demand ऑटोमेटिकली कम हुई कि नहीं हुई? And this is complementary goods. So complementary goods में क्या हुआ, एक गुड्स के प्राइस बढ़े तो दूसरे की demand कम हुई, इसका मतलब दोनों के बीच में नेगेटिव रिलेशन था। आई होप ये क्लियर होगा।
चलिए आगे बढ़ते हैं, lawofdemand को समझते हैं। lawofdemand क्या है, यहां ये थोड़ा सा एडिटिंग के टाइम में हो गया होगा, बट मैं आपको बताऊंगा ये क्या है। lawofdemand क्या होता है सबसे पहले हम देखते हैं। देखिए अभी हमने देखा ढेर सारे हमने determinants देखे ना, राइट, फैक्टर्स देखे इसके, अ, demand के, लेकिन उन सभी डिटर्मिनेंट, सभी फैक्टर्स, सभी फंक्शंस में से जब हम खाली सिर्फ और सिर्फ प्राइस की बात करेंगे, प्राइस की बात करेंगे, तब lawofdemand आता है। क्या मतलब प्राइस की बात, बाकी सारे कहां गए सर, इनकम, टेस्ट, प्रेफरेंस, वे सब कांस्टेंट हैं। क्या है? कांस्टेंट, मतलब मान के चलते हैं वे अफेक्ट कर ही नहीं रहे। determinants करेंगे अफेक्ट, बट जब हम lawofdemand को स्टडी करेंगे, कर रहे हैं, हम ये मान के चलेंगे कि बाकी सारे फैक्टर्स कांस्टेंट हैं, सिर्फ और सिर्फ मार्केट में प्राइस ही किसी गुड की demand को अफेक्ट करेगा। आई होप ये बात क्लियर होगी सबको। देखिए समझते हैं, it states that other factor remain constant and there is a inverse relationship. Inverse relationship मतलब नेगेटिव रिलेशनशिप, प्राइस बढ़ा demand कम, demand ज्यादा प्राइस कम, प्राइस बढ़ा demand कम, प्राइस कम हुआ demand ज्यादा, between quantity demand and its price, right. Lawofdemand समझ में आएगा बेसिकली क्या है, यानी खाली प्राइस अफेक्ट करेगा, बाकी सारे कांस्टेंट रहेंगे। अब ये किसने दिया, ये दिया था अल्फ्रेड मार्शल ने। ये यहां दिख नहीं रहा होगा, ये इसकी वजह से, एडिटिंग की वजह से। अल्फ्रेड मार्शल ने दिया था, ये अल्फ्रेड मार्शल हैं, देखिए कितने पोज में खड़े हैं, मैं नहीं खड़ा सकता, बट अल्फ्रेड मार्शल ने दिया था। ये कब दिया था? 1890 में उनकी बुक आई थी price of economic develop a supply and demand curve. इसमें सॉरी प्रिंसिपल्स, प्रिंसिपल्स पास है ना तो स्क्रीन बड़ी होता है। Principles of economics developed supply and demand curve, जिसमें इसके बारे में lawofdemand का जिक्र था। आई होप ये क्लियर होगा आपको। इसके बाद हम बात करते हैं, ये एक lawofdemand के लिए जस्ट फॉर एन एग्जांपल पर्पस के समझने के लिए, देखो प्राइस बढ़, कम हो रहे हैं तो demand बढ़ रही है, प्राइस कम हुए तो demand बढ़ गई, राइट। आई डोंट नो कितना ये क्लैरिटी में आ रहा है, बट ट्राइंग के आपको क्लियर दिखे। आपको दिख रहा होगा कि प्राइस देखो कम हो रहे हैं तो demand बढ़ रही है, प्राइस कम हुए तो demand बढ़ती गई, राइट।
लास्ट टॉपिक इस वीडियो का, बहुत ही इंपॉर्टेंट टॉपिक है समझने वाला सबसे। जो बचा हुआ पार्ट है वो नेक्स्ट वीडियो में कवर करेंगे, अभी इसको समझते हैं। देखिए exceptions of lawofdemand. Exceptions of lawofdemand का मतलब है कि ऐसी चीजें जिन पे lawofdemand एप्लीकेबल नहीं होता, यानी जिन पे प्राइस का अफेक्ट नहीं होता। क्या ऐसी भी चीजें हैं क्या? बिल्कुल है। कौन सी ऐसी चीजें देखते हैं। देखिए पहला है गिफिन गुड्स। देखिए गिफिन गुड्स क्या होता है, कहने का मतलब है मैं मार्केट गया, मैंने कहा सर, सर तो क्या कहूँगा बाहर, मैंने कहा बाहर जाके कि मुझे एप्पल्स दिखा दो, उसने मुझे एप्पल्स दिखाए। अब उसने एप्पल की क्वालिटी दिखाई, उसने कहा सर ये पचास रुपए किलो है। कुछ एप्पल्स की क्वालिटी में उसने कहा कि ये सौ रुपए किलो है, उसने कहा दो सौ रुपए किलो है। मैंने कहा यार दो सौ रुपए महँगा है, सौ रुपए लग रहा है, बट पचास रुपए सस्ता है, तो सस्ता है, मैं क्या अच्छा नहीं पाएगा ये गुड्स, हो सकता है ना, हो भी सकता है नहीं भी। मैंने क्या किया, मैंने प्राइस के बेस पे उसको जज कर लिया कि वो गुड्स कैसा है, यानी अगर उसके प्राइस ज्यादा होते तो मैं खरीद लेता। लेट्स से मेरे पास एट्टी रुपीज है, मैंने कहा अगर वही पचास रुपए वाले वो कह देता ना अस्सी के, मैं ले लेता। क्यों? मुझे लग रहा था कि यार अस्सी के हैं, हाँ कुछ अच्छी क्वालिटी मिलेगी। यानी प्राइस के बेस पर मेरे, मैंने उसको जज किया कि गुड्स अच्छे हैं या बुरे हैं। तो इस तरह के गुड्स पे lawofdemand का कोई इफेक्ट नहीं होता है। अगला आता है सर वेबलन इफेक्ट। वेबलन इफेक्ट क्या कहता है? वेबलन इफेक्ट बेसिकली क्या होता है, ऐसे कुछ गुड्स होते हैं, ऐसे कुछ गुड्स हैं जिनके मार्केट में सब्स्टिट्यूट्स अवेलेबल हैं। दोबारा, ऐसे गुड्स जिनके मार्केट में सब्स्टिट्यूट अवेलेबल हैं, बट मैं फिर भी उन सब्स्टिट्यूट्स को ना लेकर अपना जो गुड है मेन उसी को लूँगा। उसके प्राइसेस बहुत हाई थे, मैं फिर भी उसी को ले रहा हूँ, उसके सब्स्टिट्यूट नहीं ले रहा। एग्जाम्पल के लिए शर्ट लेने जाओ मार्केट में, एडिडास की शर्ट भी आती है और भी ढेर सारी कंपनीज की आती होंगी, मुझे इतना नॉलेज नहीं है, बट आपको एक नॉर्मल छोटा ब्रांड में मिल जाएगा कोई ना कोई सब्स्टिट्यूट है। सर शर्ट का मेन पर्पस क्या है? बॉडी को कवर करना, राइट। अब उसका आपको सब्स्टिट्यूट भी मिल जाएगा, ढेर सारी शर्ट्स आती हैं सर, कंपनीज हैं, सस्ती भी मिल जाएगी, लेकिन नहीं, मैंने किसकी ली? एडिडास की। क्यों? सोसाइटी में दिखाने के लिए पसंद थी, एन नंबर ऑफ रीजन। यानी इस टाइप के गुड्स को क्या बोलते हैं? अफेक्ट, वेबलन इफेक्ट। देखिए अगली बात करते हैं बैंड वैगन इफेक्ट।
बचपन में सुना था ना, मम्मी कहती थी वो कुएं में कूदेगा तो तुम भी कूदोगे क्या? जी हाँ, हम भी कूदेंगे। ये वही बात है। बैंड वैगन इफेक्ट कहता है कि अगर सोसाइटी कुछ कर रही है, काम कर रही है, सोसाइटी में सभी लोग कर रहे हैं, तो मैं भी वो काम करूंगा। सभी के सभी ने डायमंड रिंग्स पहनना शुरू किया तो मैं भी मार्केट में जाके डायमंड रिंग ले आया। भले ही मेरे पास पैसे थोड़े से पड़े थे, मैंने अपने बाकी चीजों को छोड़कर मैंने कहा बाकी टाइम भूखा रह लेंगे भाई, लेकिन डायमंड रिंग पहन के घूमना जरूरी है। तो वो क्यों करा मैंने? बैंड वैगन इफेक्ट की वजह से, क्योंकि सभी कर रहे थे। लास्ट आता है कॉन्स्पिशियस। अगेन प्रोनाउंसिएशन गलत हो सकती है, होगी भी गलत, बट फिर भी हम पढ़ेंगे। ये ऐसे ही तरह के गुड्स होते हैं जो अमीरी दिखाने के लिए होते हैं। वंस वेल्थ, लोग अमीरी दिखाने के लिए पहनते हैं ना, जानबूझकर कपड़े ऐसे पहनते हैं। वो कहते हैं कि रिचर लोग तो नहीं पहनते, बट मिडिल क्लास रिच दिखने के लिए, रिच खुद को रिच शो करने के लिए हद से ज्यादा से ज्यादा महंगे से महंगी चीजें पहनते हैं। Branded shirt, branded jeans, branded shoes, purse भले ही खाली होगा बट कपड़े, ज्वेलरी सब आपको परफेक्ट मिलेगी, टनाटन। क्यों? क्योंकि अमीर दिखाना है, अपनी रईसियत दिखानी है। तो इस तरह के गुड्स पे भी lawofdemand एप्लीकेबल नहीं होता सर। लगभग 60-70% चैप्टर ये खत्म हो चुका है, थोड़ा बहुत चैप्टर ये रहता है, वो हम नेक्स्ट वीडियो में कवर करेंगे। So stay tuned for the next video. और यस, अगर ये वीडियो आपको पसंद आई तो please do like, share, subscribe and follow. Thank you.